दोस्तों, अगर आपने भी अडानी ग्रुप के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप सभी के लिए काफी शानदार न्यूज यहां पर निकल कर आ रही है। जी हां दोस्तों, अडानी ग्रुप की मुश्किलें अब कुछ हद तक हमें कम होते हुए देखने को मिल रही है और इसके पीछे एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन बड़ी वजह देखने को मिल रही है। तो उन वजह को भी कंप्लीट यहां पर एनालिसिस करेंगे, लेकिन उसके पहले अगर आज के दिन अडानी ग्रुप की कंपनियों की शेयर प्राइस की तरफ नजर मारें तो काफी शानदार तेजी आज के दिन हमें अडानी ग्रुप की सभी कंपनियों में देखने को मिली है। जहां पर सबसे पहले बात कर लेते हैं अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड के बारे में, जहां पर आज के दिन हमें शेयर्स के अंदर एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। ग्यारह बजे के करीबन शेयर के अंदर बीस प्रतिशत का अपर सर्किट भी देखने को मिलता है, लेकिन ठीक पंद्रह मिनट बाद अपर सर्किट खुल जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी शेयर्स पंद्रह प्रतिशत की तेजी के साथ अपनी क्लोजिंग देता है। साथ ही साथ अडानी ग्रीन एनर्जी की बात करें तो अडानी ग्रीन एनर्जी के अंदर भी आज के दिन हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है। शेयर्स के अंदर फर्स्ट सेशन में हमें लगभग दस प्रतिशत की तेजी देखने को मिलती है, लेकिन उसके बाद में मार्केट क्लोज होने तक यहां पर हमें अगेन पांच प्रतिशत का लोअर सर्किट देखने को मिल जाता है। इस गिरावट के पीछे की वजह भी मैं आपको बताऊंगा। उसके भी बात कर लेते हैं अडानी ग्रुप की अनदर कंपनी के बारे में, जिसका नाम है Adani ports and special economic zone limited. आज के दिन इस शेयर्स के अंदर भी हमें काफी अच्छी तेजी देखने को मिली। साथ ही साथ अडानी पोर्ट्स ने आज ही के दिन अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स भी डिक्लेयर कर दिए हैं, जिस कारण से भी ये शेयर्स काफी ज्यादा फोकस में था और इसने भी पॉजिटिव क्लोजिंग आज के दिन दी है। वही बात कर लेते हैं अडानी ट्रांसमिशन के बारे में, तो अडानी ट्रांसमिशन के अंदर भी आज फर्स्ट सेशन में हमें पांच प्रतिशत का अपर सर्किट देखने को मिल रहा था। बहुत ही शानदार तेजी यहां पर भी देखने को मिली। रिसेंटली कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स डिक्लेयर कर दिए हैं, नंबर्स बहुत ही शानदार निकल कर आए हैं और यहां पर जो हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही है वो एक फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप अडानी विलमार की पोजीशन भी देखेंगे तो अडानी विलमार के शेयर होल्डर्स के लिए भी काफी अच्छी न्यूज हमें देखने को मिल रही है। यहां पर भी हमें पांच प्रतिशत का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है, यानी कि जो इन्वेस्टर्स काफी ज्यादा पैनिक ले रहे थे अडानी विलमार को लेकर, अब उनके लिए भी ये काफी पॉजिटिव न्यूज हमें आते हुए देखने को मिल रही है। वहीं अगर अडानी पावर की बात करें तो अडानी पावर के अंदर भी आप देख सकते हैं पांच प्रतिशत का लोअर सर्किट आज के दिन भी लगा है, लेकिन यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो बीच में लोअर सर्किट हमें खुलते हुए देखने को मिला था और यहां पर भी काफी अच्छी बाइंग आई थी। चलिए वन बाय वन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स को कवर करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अडानी ग्रुप के शेयर्स के अंदर हमें आज के दिन जो पांच प्रतिशत से लेकर बीस प्रतिशत की तेजी इनके शेयर्स के अंदर देखने को मिल रही है, उसके पे, उसके पीछे की सबसे बड़ी वजह क्या रही है। कल के दिन अडानी ग्रुप की तरफ से एक डिसीजन लिया गया जिसमें उन्होंने one point one billion US dollar का जो अमाउंट का पेमेंट करना था उनको क्रेडिटर्स को, उन्होंने वक्त से पहले उसे पेमेंट कर दिया और जो गिरवी शेयर्स रखे गए थे उन्हें पूरी तरीके से उन्होंने छुड़वा लिया है। तो अल्टीमेटली मार्केट के अंदर जो नंबर ऑफ शेयर्स थे उनकी जो क्वांटिटी है वो और ज़्यादा बढ़ चुकी है और प्रमोटर्स के पास में जो होल्डिंग्स है वो अब अनप्लेस हो चुकी है। तो अल्टीमेटली मार्केट को कॉन्फिडेंस मिल रहा है कि कंपनी के मालिक ही कंपनी के ऊपर भरोसा जता रहे हैं, तो वो इन्वेस्टर्स भी, रिटेल इन्वेस्टर्स भी अब यहाँ पर कंटिन्यूसली अडानी ग्रुप के अंदर बिकवाली कर रहे थे, अब कहीं ना कहीं वो भी यहाँ पर बिकवाली नहीं कर रहे हैं। बात करें सेकेंड अपडेट की तो अडानी पोर्ट्स की तरफ से एक और बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है, जहां पर अडानी पोर्ट्स ने आज ही के दिन अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिक्लेयर किया है। लेकिन नंबर्स के साथ में ही कंपनी ने एक और अनाउंसमेंट करी है जिसमें अडानी पोर्ट्स का एम है कि वो इसी साल यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में 5000 करोड़ रुपए के डेप्ट का रीपेमेंट करने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं Adani Ports will also be looking to invest rupees 4,000 to 4,500 crores as capital expenditure and also aim to repay rupees 5,000 crores in debt by the end of 2023-24। यानी कि लगभग 5,000 करोड़ रुपए का यहां पर जो डेप्ट का रीपेमेंट है वो भी यहां पर अडानी पोर्ट करने वाली है। सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज जो आज के दिन अडानी ग्रुप के लिए फेवर में निकल कर आई है, जैसा कि आपको बताया कि इंडियन स्टॉक मार्केट में तो अडानी ग्रुप के शेयर्स की काफी खतरनाक पिटाई हो रही थी, लेकिन इससे भी खतरनाक पिटाई हमें अडानी के बॉन्ड्स मार्केट में देखने को मिल रही थी। यानी कि बॉन्ड मार्केट में अडानी के बॉन्ड काफी ज्यादा डिक्लाइन हो चुके थे। लेकिन अब आज ही के दिन यानी कि सेवन्थ ऑफ फरवरी के दिन एक पॉजिटिव न्यूज हमें अडानी बॉन्ड्स के लिए आते हुए देखने को मिल रही है, जहां पर अडानी बॉन्ड्स के लिए 1 बिलियन यूएस डॉलर के जो बायर्स हैं उन्हें यहां पर फाइंड कर लिया गया है, यानी कि जो अडानी ग्रुप के बॉन्ड्स को खरीदेगा और इससे अडानी ग्रुप के लिए काफी शानदार न्यूज हमें आते हुए देखने को मिल रही है। अनदर अपडेट की बात करें तो अडानी ग्रुप ने जो अपना कैपेक्स प्लान था, जो अगले 12 महीनों में जो वो इन्वेस्टमेंट करने वाले थे अपनी कंपनियों के अंदर, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो करने वाले थे, अब उसको यहां पर 16 से 18 महीने के लिए वो एक्सटेंड कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि अल्टीमेटली अगर हम देखें तो अडानी ग्रुप का फोकस अभी सबसे ज़्यादा किस चीज़ पर है, रिटेल इन्वेस्टर और बाकी के जो इनके इन्वेस्टर्स हैं like foreign investor, mutual funds ने जिन्होंने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, उनकी कॉन्फिडेंस को बनाए रखना। तो इसीलिए अडानी ग्रुप ने यह भी डिसीजन लिया है। टर्निंग पॉइंट अडानी ग्रुप के लिए ये भी रहा है कि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आना स्टार्ट हो चुके हैं और नंबर्स बहुत ही शानदार निकल कर आ रहे हैं। जहां पर सबसे पहले बात करें, कल ही के दिन अडानी ट्रांसमिशन ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स डिक्लेयर किए हैं, जहां पर अडानी ट्रांसमिशन के क्वार्टर थ्री के प्रॉफिट में 78% की जंप देखने को मिली है। साथ ही साथ हेल्दी प्रॉफिट मार्जिन भी कंपनी ने यहां पर डिक्लेयर किया है, जिसके चलते भी हमें यहां पर काफी शानदार तेजी देखने को मिल रही है।
तो ये थे कुछ ट्रिगर पॉइंट जिसके चलते आज के दिन अडानी ग्रुप के शेयर्स के अंदर हमें काफी अच्छी तेजी देखने को मिली। अनदर पॉइंट की बात करें तो अडानी पोर्ट्स ने यहां पर अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिक्लेयर कर दिया है, जहां पर कंपनी का नेट प्रॉफिट 16% से डिक्लाइन होते हुए देखने को मिल रहा है। या 1316 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कंपनी ने क्वार्टर थ्री के अंदर डिक्लेयर किया है, लेकिन प्रॉफिट यहां पर डिक्लाइन हुआ है। जो एस्टिमेट लगाया गया था प्रॉफिट का वो सोलह करोड़ रुपए का लगाया गया था, जहां पर 11% की जंप देखने को मिल सकती थी, लेकिन एस्टिमेट को यहां पर बीट नहीं कर पाए हैं अडानी पोर्ट्स के नंबर, जिस कारण से यहां पर हमें आज के दिन गिरावट देखने को मिल रही है। तो कल के दिन अडानी पोर्ट्स के ऊपर आप फोकस रख सकते हैं, यहां पर हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। अदरवाइज अडानी ग्रीन के नंबर भी आज ही के दिन आने वाले हैं। अडानी ग्रीन भी आज ही के दिन अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स को डिक्लेयर करने वाले हैं, तो उन नंबर्स पर भी आप फोकस रख सकते हैं। हालांकि अभी भी अडानी ग्रुप के शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ हमें मार्केट में सर्कुलेट होते हुए देखने को मिल रही है। हाँ, अपोजिट अपोजिशंस की जो पार्टी है वो लोकसभा और राज्यसभा में कंटिन्यूसली क्वेश्चंस रेस कर रही है। संसद में हमें कंटिन्यूसली जो अडानी ग्रुप के रिलेशन से वो करंट गवर्नमेंट के साथ में बताए जा रहे हैं, जिसको लेकर एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं, तो वहां पर गवर्नमेंट की तरफ से क्या प्रतिक्रिया रहती है, क्या एक्शंस रहती हैं, वो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और सेबी की तरफ से क्या रिपोर्ट यहां पर निकल कर आती है वो भी देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। हालांकि आज की तेजी के पीछे की एक्चुअल वजह मैं आपको बता चुका हूं। सबसे पहले जो प्ले शेयर्स थे जिन्हें अनप्लेज करवाया गया है लगभग 1.1 बिलियन यूएस डॉलर का एडवांस पेमेंट करके, यानी कि जो ड्यू डेट थी उसके पहले पेमेंट करके जो शेयर्स को अनप्लेज करवाया गया है वो एक टर्निंग पॉइंट था। सेकेंड टर्निंग पॉइंट था क्वार्टर थ्री के नंबर्स। थर्ड टर्निंग पॉइंट था कि जो कैपेक्स प्लान्स था उसे एक्सटेंड कर दिया गया है। और फोर्थ जो इंपॉर्टेंट टर्निंग पॉइंट था कि अडानी ग्रुप के बॉन्ड के अंदर वन बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करने के लिए उनको जो बायर्स है वो मिल चुके हैं। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। और अगर आपने अडानी ग्रुप के अंदर खरीदारी कर रखी है तो स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं।